स्वागत है आपका divyahimachaltv में। मैं हूं दीक्षा शर्मा। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से बड़ी बात DA और एरियर को लेकर करेंगे, क्योंकि 15 अगस्त की तारीख काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है और सचिवालय में चर्चाओं का बाजार भी गर्म नजर आ रहा है। कर्मचारियों को क्या ये बड़ी सौगात दी जाएगी? 2016 से मिलने वाले एरियर का इंतजार हो रहा है और दूसरी ओर DA की भी बारह फीसदी की किस्त जारी है। तीसरी ओर Himachal प्रदेश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं चल रही है, तो इस बीच क्या कुछ बड़ा फैसला लिया गया है, सचिवालय में क्या तैयारियां की जा रही है कर्मचारियों को सौगात देने के लिए, ये बिल्कुल बारीकी से जानकारी हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। दूसरी बात मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के बड़े फैसले को लेकर करेंगे। ये दरअसल पशुपालकों से संबंधित और पर्यटन विभाग से जुड़ा इन्होंने बड़ा डिसीजन आज पिछले कल लिया है। मंडे मीटिंग क्योंकि अब ये मंत्रियों के साथ कर रहे हैं अफसरों के बजाय, तो कुछ एक निर्णय अब इसमें खुलकर मुख्यमंत्री की ओर से लिए जा रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट मंत्री से फीडबैक मिल रही है। ये भी पूरी जानकारी हम आपको देंगे। दोनों ही विभागों से जुड़े क्या बड़े फैसले हुए हैं, कृषि विभाग भी और पर्यटन विभाग से जुड़ा डिसीजन। बस किराए पर भी बड़ा फैसला हो सकता है। अभी हाल ही में पुलिसकर्मियों को लेकर एक डिसीजन हुआ है कि अब सब्सिडाइज यात्रा का लाभ इन्हें नहीं दिया जाएगा। फिलहाल ये क्या फैसला अब लिया जा सकता है, आ, संकेत क्योंकि मंत्री हर्षवर्धन चौहान की ओर से इसमें कुछ एक दिए गए हैं, तो बुलेटिन में ये भी बारीकी से हम जानकारी साझा करने वाले हैं। लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि 18 अगस्त तक मौसम खराब बताया गया है, बारिश के आसार जताए गए हैं। विशेष तौर से पांच जिलों में सावधान रहने के लिए कहा गया है, जिसमें कांगड़ा, चंबा, मंडी, सिरमौर और शिमला है। यहाँ पर तेज बारिश आ सकती है और जगह-जगह नुकसान भरे मामले वैसे ही सामने आ रहे हैं। तकरीबन क्योंकि 1004 करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है, 1000 करोड़ से ऊपर देखिए ये नुकसान जा चुका है। और इस बीच अभी 400 के करीब ट्रांसफार्मर ठप चल रहे हैं, 300 के करीब सड़कें बंद बताई जा रही हैं, 46 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। हालांकि ये बीते तीन दिनों में 46 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है और बीते तीन दिनों में ही सामान्य से 145 प्रतिशत ज़्यादा मेघ बरसे हैं। ये मानकर अभी हम चल सकते हैं। मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से यह आंकड़ा सामने आया है। लेकिन जो नुकसान हुआ है वो भी कम नहीं है। अब देखिए, किन्नौर के निगुलसरी में अभी तक मार्ग प्रभावित है, नेशनल हाईवे पाँच पूरी तरह से प्रभावित हो गया है। हालांकि आज शाम तक बहाल हो जाएगा, इस तरह की जानकारी सामने आई है। वहीं कैथली घाट शिमला टनल भी गिर गई है। देखिए, कुछ दिन पहले ही हमने लाइव विजुअल्स आपको कैथली घाट से दिखाए थे, जहां से एक छोर दूसरी छोर मिलने की जानकारी हमने आपको दी थी कि एक छोर से दूसरा छोर नजर आ रहा था, लेकिन अब जो दूसरा छोर है वहां पर नुकसान हुआ है। ये पोर्टल को पक्का करने का काम चल रहा था टनल का और उसी बीच ये लैंडस्लाइड हो गया। हालांकि सुबह के वक्त ही पत्थर और मिट्टी गिरने लगी थी पोर्टल के ऊपर से और उसके बाद कर्मचारी सभी बाहर आ गए थे, जितने भी मजदूर और कर्मचारी वहां पर लगाए गए हैं एनएचएआई की ओर से। और कुछ ही देर बाद फिर एक वीडियो निकलकर सामने आई, पोर्टल के ऊपर भारी लैंडस्लाइड हो गया है। हालांकि जल्दी ही इसकी मरम्मत हो जाएगी, ये बात भी एनएचएआई की ओर से कही गई है। भारी पत्थर और मिट्टी यहाँ पर गिर गई है। अभी निर्माणाधीन ही थी ये टनल और उससे पहले ही जब इस तरह का हादसा पेश आता है तो कई तरह के सवाल उठते हैं। सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए भी यहाँ पर कई तरह के सवाल अभी उठ रहे हैं। निर्माणाधीन टनल में अगर इस तरह की स्थिति है तो टनल बनने के बाद सुरक्षा को लेकर क्या इंतजाम किए जाएंगे, फिलहाल इसका जवाब एनएचएआई को भी अब यहाँ पर देना होगा। देखिए, लापता युवती का शव बरामद कर लिया गया है। मनाली के खखनाल से ये युवती लापता हुई थी और लापता युवती के पिता ने पुलिस में कंप्लेंट दर्ज करवाई थी। उसके बाद से लेकर इसे ढूंढा जा रहा था। छः दिन बाद ये ब्यास नदी में पंद्रह मील के पास मिली है। देखिए, अब ये अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि न जाने किस तरह से इसकी मृत्यु हुई होगी। अब शुरुआत से लेकर क्या कहानी अभी तक सामने आई है, ये जानकारी आपको देते हैं। युवती अपने दो दोस्तों से मिलने के लिए होटल गई थी और उसके बाद छः दिनों तक इसका कोई भी सुराग नहीं मिल पाया। ये लापता थी, जिस वजह से पिता ने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई। अब ब्यास नदी में पंद्रह मील के पास इसका शव मिला है, लेकिन पुलिस का ये कहना है अभी नहीं बताया जा सकता किस वजह से इसकी मौत हुई है। नदी में फेंकने के बाद इसकी मृत्यु हुई या पहले ही मौत हो गई थी। और ये जो दो दोस्त थे, आखिरकार क्यों इन्होंने शव को नदी में ही ठिकाने लगाया, ये भी एक बड़ा सवाल है। ये आखिरकार किस तरह के दोस्त थे, इन्होंने माता पिता को सूचित करने के बजाय, पुलिस को सूचित करने के बजाय या युवती को अस्पताल ले जाने के बजाय इसका शव नदी में क्यों फेंक दिया। तो अभी कई तरह के सवाल इस पर उठ रहे हैं, जांच चल रही है। पोस्टमार्टम के लिए युवती का शव भिजवा दिया गया है और फॉरेंसिक साइंस लैब को भी इस बारे में अवगत करवाया गया है। जब ये रिपोर्ट वहां से आएगी तभी पता चल पाएगा कि युवती की मौत आखिरकार हुई कैसे थी और कब हुई, पानी में डूबने से हुई या फिर पहले ही हो चुकी थी। अभी कई तरह की संभावना यहाँ पर जताई जा रही है, लेकिन कहा कुछ नहीं जा सकता जब तक हकीकत सामने नहीं आती है। वहीं देखिए, ऊना जिले के अंब में 40 वर्षीय व्यक्ति ने फंदा लगा लिया और आत्महत्या कर ली है। पेशे से ये ठेकेदार बताए जा रहे हैं। ये जानकारी व्यक्ति की पत्नी की ओर से दी गई है। दरअसल पत्नी का नाम शैली था। शैली एक निजी स्कूल में टीचर थी। जैसे ही अपने घर वापस लौटी तो अपने पति को इन्होंने घर में नहीं पाया, जिसके बाद बाजार में ये ढूंढने के लिए अपने पति को निकल गई, क्योंकि उनका फ़ोन भी बिजी जा रहा था या स्विच ऑफ जा रहा था, जिस वजह से पत्नी फिर बाजार में, भरे बाजार में अपने पति को ढूंढने के लिए निकली, लेकिन दुकानदारों ने मना कर दिया कि कहीं भी उनके पति को नहीं देखा गया है। वापस से ये शैली नाम की महिला अपने घर लौटी और अपनी बच्ची से इन्होंने पूछा कि अपने पापा को तो बच्ची ने नहीं देखा है। बच्ची का कहना था वो घर आए थे लेकिन कुछ देर अपने कमरे में रुके, उसके बाद बाहर चले गए। फिर पुराना मकान यहाँ महिला की ओर से चेक किया गया और उसमें पति ने आत्महत्या कर ली थी। पंखे से लटक कर इसने खुद को फंदा लगा लिया था। बताया ये जा रहा है कि जो व्यक्ति है पेशे से ठेकेदार था और कर्ज में डूबा हुआ था। कुछ समय पहले ही अम के एक बैंक से इन्होंने लोन भी लिया था, लेकिन चुका नहीं पा रहे थे, जिस वजह से ये मेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में आ गए थे और ये कदम इन्होंने उठा लिया है। हालाँकि डॉक्टर ने सुनील को तभी मृत घोषित कर दिया था जब अस्पताल महिला और उसके देवर की ओर से पति को ले जाया गया। महिला ने अपने देवर की सहायता ली पति को फंदे से छुड़ाने के लिए और अस्पताल लेकर गई, लेकिन तब तक मृत घोषित कर दिया था डॉक्टर ने जैसे ही वहाँ पर ये अस्पताल में पहुँचे। तो ये मामला भी काफ़ी ज़्यादा गंभीर है और हम ये मानकर चल सकते हैं कि मानसिक तनाव के चलते इस व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली। वहीं ट्रक की चपेट में एक महिला बहुत बुरी तरह से आ गई। ये मामला ब्यास पुल नदौन का बताया जा रहा है। इसी स्थान पर क्योंकि ट्रक की चपेट में महिला आई, महिला अपने पति के साथ सवार होकर स्कूटी में जा रही थी। नदौन से ये ज्वालामुखी की ओर बढ़ रहे थे कि वहीं पीछे से ट्रक आया और जो ट्रक था वो काफ़ी ज़्यादा रैश ड्राइव ट्रक चालक रैश ड्राइविंग कर रहा था, जिस वजह से ज़ोरदार टक्कर स्कूटी को लग गई। महिला अनियंत्रित होकर ट्रक के नीचे आ गई और महिला के तीन टुकड़े हो गए हैं। महिला की टांग पहले ट्रक के टायर में फंस गई, उसके बाद घसीटता हुआ ट्रक महिला को आगे तक ले गया, जिस वजह से तीन टुकड़े बॉडी के हो गए। और ये जानकारी पति की ओर से दी गई है। पुलिस को इस बारे में सूचित कर दिया गया है। महिला का शव पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया है और जो ट्रक चालक था वो ट्रक की चाबियां लेकर भाग गया था। अभी इस ट्रक चालक की तलाश जारी है, पुलिस के हाथों नहीं लग पाया है, लेकिन पुलिस अधिकारी की ओर से ये स्टेटमेंट दी गई है कि जल्दी ही इस फरार ट्रक चालक को पकड़ लिया जाएगा, जो पहले तो रैश ड्राइविंग कर रहा था और बड़ी बात यह है कि वहां से फिर फरार भी हो गया, बजाय इसके कि ये महिला के पति की मदद करता। देखिए, नायब तहसीलदार के तबादले भी हुए हैं, इस बारे में आदेश जारी हो चुके हैं। अतिरिक्त मुख्य सचिव ओंकार चंद शर्मा की ओर से ये आदेश जारी किए गए हैं। तकरीबन सताईस तहसील नायब तहसीलदार बदले गए हैं। ना, नायब तहसीलदार को नई जगह जल्द ज्वाइनिंग देने के लिए कहा गया है। सरकार ने ऊना से मदन लाल को कांगड़ा के फतेहपुर, तेंजिन डोलमा को शिमला से कुमारसन और सुशांत ठाकुर को कुमारसन से शिमला के लिए ट्रांसफ़र किया है। ये तीन ही नाम हैं, लेकिन तकरीबन यहाँ पर अभी सताईस के करीब ऐसे नायब तहसीलदार हैं जिन्हें बदला गया है। बड़ा फेरबदल हम ये राजस्व विभाग में कहना चाहेंगे। देखिए, टूर्नामेंट का नया शेड्यूल कब आएगा, अब छात्रों की ओर से ये सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि अभी स्कूलों की ओर से छात्रों को ले जाया गया था खेल की प्रतियोगिताओं के लिए, लेकिन बीच में ही इन्हें स्थगित करना पड़ा है मौसम को खराब देखते हुए। पहले प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से आदेश जारी हुए कि टूर्नामेंट के लिए जो भी छात्र गए हैं उन्हें वापस लाया जाए।
खास तौर पर ऊना और कांगड़ा में क्योंकि मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब था और सबसे ज़्यादा टूर्नामेंट्स यहीं हो रहे थे तो अभी खतरे से खाली नहीं था प्रतियोगिताओं को करवाना, बच्चों की जान पर भी बात आ सकती थी। इस वजह से स्कूल प्रशासन पर यह ज़िम्मेदारी छोड़ दी गई थी कि सही सलामत बच्चों को अभी उनके अभिभावकों तक पहुंचाया जाए और अभी प्रतियोगिताओं को आने वाले आदेशों तक स्थगित कर दिया जाए। लेकिन अब उसके बाद उच्च शिक्षा विभाग की ओर से भी ये आदेश जारी कर दिए गए हैं। जगह जगह दरअसल लैंडस्लाइड हो रहे हैं, पेड़ गिर रहे हैं, जिस वजह से ये बड़ा फैसला लेना पड़ा है। बच्चों की जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी है और अभी 31 के 31 अगस्त के बाद ये तय होगा कि टूर्नामेंट कब तक होंगे, तो तब तक छात्रों को भी इंतजार करना होगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र ये सवाल कर रहे थे कि दोबारा से कंटिन्यू कब इनके टूर्नामेंट्स हो पाएंगे। तो 31 अगस्त के बाद ही अब ये बड़ा फैसला होने वाला है। देखिए, himachal government कॉलेज teacher association की ओर से विरोध किया गया है। दरअसल हाल ही में एक वाक्य सामने आया था संजौली कॉलेज में, जहां छात्र शिक्षकों के साथ भिड़ गए थे और बाहर से भी कुछ एक युवा पहुंचे थे शिक्षकों के साथ भिड़ने के लिए। तो इसी बात का विरोध यहाँ टीचर एसोसिएशन की ओर से किया गया है कि यदि इस तरह की घटनाएं बढ़ती रही तो शिक्षक और शिष्य का रिश्ता तार-तार हो जाएगा, उनके लिए काम करना असंभव हो जाएगा, इससे शैक्षणिक माहौल भी पूरी तरह से बिगड़ कर रह जाएगा। और विशेष तौर से ये जो बाहर से युवा आ जाते हैं किसी भी कॉलेज में मारधाड़ करने के लिए, माहौल बिगाड़ने के लिए, ये बहुत गलत है, उचित नहीं है, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। इसीलिए मांग इन्होंने ये उठाई है कि हाल ही में जो घटना सामने आई थी जहां एक वरिष्ठ प्रोफेसर, प्रिंसिपल और महिला स्टाफ के साथ बदसलूकी की गई थी और अनुशासनहीनता की गई थी, इसका ये विरोध करते हैं। इन छात्रों के खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए और जो युवा बाहर से आए थे शिक्षकों के साथ मारधाड़ करने के लिए, बदसलूकी करने के लिए, उन पर भी कार्रवाई की जाए। ये मांग सरकार से भी उठाई गई है और इन्होंने पुलिस से भी इस पूरे मामले में जांच पड़ताल करने के लिए कहा है। अब पुलिस जवानों पर आना चाहेंगे। हाल ही में एक बड़ा फैसला कैबिनेट में पुलिस जवानों को लेकर लिया गया था, हालांकि इसकी अधिसूचना अभी तक नहीं हुई है। फैसले के मुताबिक ये माना जा रहा है कि सब्सिडाइज यात्रा एचआरटीसी बसेस में पुलिस जवानों की बंद की जा रही है और इसमें कई तरह के तर्क भी सरकार, प्रशासन और यहाँ एचआरटीसी प्रबंधन की ओर से दिए गए हैं। लेकिन अब इस फैसले पर पुनः विचार किया जा सकता है, इस बात के संकेत मंत्री हर्षवर्धन चौहान की ओर से दिए गए हैं। दरअसल हालांकि पहले कैबिनेट ब्रीफिंग में मंत्री हर्षवर्धन की ओर से ही ये जानकारी दी गई थी और उनका ये कहना था कि सब्सिडाइज यात्रा पुलिसकर्मियों की बंद की जाएगी। मासिक वेतन से इनके दो सौ दस रुपये इस यात्रा के लिए काटे जाते हैं, लेकिन आने वाले समय में व्यवस्था बदल जाएगी, ऐसे संकेत अब पहले यहाँ मंत्री हर्षवर्धन ने दिए थे। लेकिन दूसरी बार अब मीडिया से बातचीत करते हुए मंत्री हर्षवर्धन ने कहा है कि पुनः इस पर विचार हो सकता है। कारण ये है कि पुलिस जवान भड़के हुए हैं और नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं इस फैसले को लेकर, और सचिवालय में भी कुछ एक पुलिस जवान पहुंचे हैं मंत्रियों से मुलाकात करने के लिए। उन्होंने अपील की है कि ये फैसला वापस लिया जाए, उनके हित में नहीं है।
साथ ही साथ मुख्यमंत्री सुक्खू से भी उन्होंने भेंट की है। 24 अगस्त के आसपास अभी कैबिनेट बैठक हो सकती है और ये फैसला वापस लिया जा सकता है। ऐसे संकेत ज़रूर मंत्री हर्षवर्धन की ओर से दिए गए हैं, लेकिन होता है नहीं होता है उसी दिन पता चल पाएगा, क्योंकि दबाव तो एक तरह से बनाया ही जा रहा है पुलिसकर्मियों की ओर से इस फैसले को वापस लेने के लिए। सब्सिडाइज यात्रा अगर इनकी बंद हो जाएगी तो एक तरह से घाटा इनके लिए वो होगा, असुविधा इनके लिए होगी, क्योंकि ड्यूटी के मकसद से इन्हें कहीं भी जाना पड़ सकता है, तो ऐसे में अपनी जेब इन्हें ढीली करनी होगी। तो कई तरह के तर्क हालांकि पुलिसकर्मियों ने इस पर दिए हैं और एचआरटीसी प्रबंधन का ये मानना है कि जो पाँच करोड़ का भुगतान पुलिस डिपार्टमेंट से सालाना होता है एचआरटीसी को, उसमें घाटा है क्योंकि यहाँ खर्चा छत्तीस करोड़ के आसपास का आ जाता है एचआरटीसी प्रबंधन के पास पुलिस जवानों का ही। तो एचआरटीसी प्रबंधन का ये कहना है कि तकरीबन छत्तीस करोड़ तक का खर्चा आ जाता है, जबकि मिलता पुलिस डिपार्टमेंट से पाँच करोड़ ही है। और यहाँ पुलिसकर्मियों का कहना है कि इसमें बहुत सारे जवान ऐसे हैं जो कि बसेस में सफ़र करते भी नहीं हैं, इन्होंने अपनी अपनी पर्सनल व्हीकल्स रख ली हैं, कुछ एक जवान ही सफ़र करते हैं, तो उनके लिए ये सुविधा आगे भी बनकर रहनी चाहिए। खैर क्या कुछ होता है ये आने वाले समय में हम देखने वाले हैं। देखिए, himachal सरकार की ओर से स्टेट सिविल सर्विस अवार्ड को लेकर फैसला ले लिया गया है। पहली बात तो ये कि state civil service award revenue monitoring system को मिलेगा। दूसरी बात, गौरव पुरस्कार और प्रेरणा स्रोत सम्मान तीन तीन अलग लोगों को यहाँ पर दिए जाएंगे। कौन बनेगा करोड़पति, यानी कि केबीसी फेम अरुणोदय को भी इस बार सम्मानित किया जा रहा है। पंद्रह अगस्त के मौके पर ये देहरा में राज्य स्तरीय कार्यक्रम होने जा रहा है। वहीं मुख्यमंत्री सुक्खू अवार्ड से नवाजित करने वाले हैं इन कर्मचारी अधिकारियों को। और दूसरी बात, जो केबीसी फेम अरुणोदय है, इन्हें भी उसी दौरान वहां पर सम्मानित किया जाएगा। दरअसल इससे पहले पंद्रह अप्रैल को ये अवार्ड नहीं दिए जा सके थे क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ था। इस वजह से व्यवस्था इस बार पंद्रह अगस्त को की गई है, यानी कि स्वतंत्रता दिवस वाले दिन ये अवार्ड्स दिए जाएंगे। HPU की भर्तियों पर अब जवाब देना होगा HPU प्रशासन को ही कोर्ट को। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि कोर्ट ने यहां पर जवाब मांग लिया है HPU प्रशासन से कि अभी तक गैर शिक्षक भर्ती क्यों नहीं हो पाई है। तकरीबन तीन बार इसके लिए विज्ञापन निकाले गए, भारी भरकम आवेदनों की फीस भी ली गई, लेकिन उसके बाद भर्ती क्यों नहीं हो पाई, ये किस वजह से लैप्स हुई है और अगर लैप्स हुई ही है तो फिर आगे के लिए क्या कदम HPU की ओर से उठाए जाएंगे। तीसरी बात ये कि कितना पैसा यहाँ आवेदकों से वसूल किया गया है। ये सभी जवाब देने होंगे अब एचपी, HPU प्रशासन को कोर्ट में, और इसके लिए एक अल्पनामा दायर करना होगा HPU को, जिसमें ये सभी जवाब दिए जाएंगे। पाँच सितंबर तक का वक्त HPU को यहाँ पर दिया गया है। दो हज़ार बीस से लेकर दो हज़ार बाईस तक तीन बारी विज्ञापन निकाले गए, बीस अलग-अलग कैटेगरीज में। ये गैर शिक्षक भर्तियां हैं जो काफ़ी समय से नहीं हो पा रही हैं और आवेदकों की ओर से भी ये शिकायत हो रही थी कि भारी भरकम फीस उनसे वसूल ली गई है आवेदन के नाम पर, लेकिन अगली प्रक्रिया पूरी हो नहीं रही है। और जो अभी वहां पर गैर शिक्षक कर्मचारी है, बार-बार इस बात को लेकर ऐतराज जताते हैं कि अतिरिक्त कार्यभार है उन पर, तो ये भर्तियां होनी चाहिए। फिलहाल इस पूरे मामले में अब हाईकोर्ट ने संज्ञान ले लिया है, जल-, जवाब मांगा है HPU से और एक तरह से भारी ये बात अब HPU पर पड़ने वाली है, जो बार बार यहाँ भर्ती करवाने के लिए विज्ञापन तो जारी किया गया, लेकिन उसके बाद फिर भर्तियाँ हुई नहीं। और वहीं HPU की ओर से भी इस पूरे मामले को लेकर फैसला होने वाला है फाइनेंस कमेटी की बैठक में। ये अगले सप्ताह ही फाइनेंस कमेटी की बैठक है विश्वविद्यालय में, जिसमें डिसीजन होगा कि क्या जवाब दिया जाना है, आखिरकार क्यों भर्ती नहीं हो पाई, क्या कारण रह रहे हैं और अगर भर्ती लैप्स हुई भी है तो अगला कदम HPU का क्या रहेगा। यहाँ सीधे तौर पर जवाब देना होगा, उचित जवाब देना होगा। HPU प्रशासन बड़े पंगे में भी नहीं तो यहाँ पर फंस सकता है। देखिए, कर्मचारियों में इंतजार बना हुआ है अपने एरियर और DA को लेकर। 15 अगस्त का दिन जब भी आता है तो इंतजार और ज़्यादा कर्मचारियों में बढ़ जाता है। सचिवालय में चर्चाओं का बाजार इन दिनों काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है। कई तरह की संभावनाएं जताई जा रही हैं, अटकलें लगाई जा रही हैं। फिलहाल ये कैलकुलेशन का सिलसिला तो कुछ दिन पहले ही वित्त विभाग में शुरू हो गया था कि कितना एरियर दिया जा सकता है और कितना प्रतिशत DA अभी कर्मचारियों को मिल सकता है। 2016 से मिलने वाले एरियर का इंतजार यहाँ कर्मचारी कर रहे हैं। 12 फीसदी DA का भुगतान भी अभी बाकी है। तो ऐसे में देखना होगा कि एरियर और DA में से क्या सौगात दी जाती है, क्योंकि Himachal प्रदेश की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, यहाँ की आर्थिक स्थिति किसी से नहीं छिपी है और बार-बार मुख्यमंत्री की ओर से भी यही तर्क दिया जाता है कि Himachal प्रदेश कमज़ोर आर्थिक स्थिति से गुजर रहा है। दूसरी बड़ी बात यह है कि तकरीबन 9000 करोड़ का भुगतान अभी कर्मचारी और पेंशनर्स का बाकी है। तो अभी इंतज़ार और करवाया जाता है या सौगात इसी 15 अगस्त के मौके पर दी जाती है, ये फिलहाल एक दिन छोड़कर यानी कि परसों हमें पता लगने वाला है। देखिए, जो जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम है उसके लिए मंत्री शिमला से रवाना हो गए हैं। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ड्यूटी चंबा में लगाई गई है। वहीं उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री राष्ट्रीय ध्वज शिमला में फहराने वाले हैं। इसी तरह से बाकी मंत्रियों की ड्यूटी भी अलग-अलग जिलों में लगी है और जल्दी ही वो रवाना होने वाले हैं। हालांकि कुछ एक रवाना शिमला से हो भी चुके हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से कुछ एक बड़े फैसले लिए गए हैं। हाल ही में एक बड़ा ऐलान मुख्यमंत्री ने किया था कि अब अफसरों के बजाय ये मंत्रियों के साथ डायरेक्ट मीटिंग मंडे को करेंगे। पिछले कल भी हुई और कृषि विभाग और पर्यटन विभाग को लेकर कुछ एक बड़े निर्णय सामने आए हैं। सबसे पहले जानकारी पशुपालकों से जुड़ी दे देते हैं। दरअसल देसी गाय और भैंस की खरीद के लिए राज्य सरकार अपनी ओर से किसानों की आर्थिक मदद करने वाली है। इस आर्थिक मदद को बढ़ाया जाएगा। हालांकि ये आर्थिक मदद तो पहले भी की जाती थी, लेकिन अब इसे बढ़ाने का फैसला यहाँ पर राज्य सरकार की ओर से लिया गया है। दूसरी बात पर्यटन विभाग को लेकर करना चाहेंगे, इसमें भी क्योंकि एक बड़ा डिसीजन हुआ है। कांगड़ा के गग्गल एयरपोर्ट विस्तार के मामले में सरकार अब निर्णायक स्थिति में है और जल्द से जल्द इसमें भी अब आ, हमें एक तेज़ गति देखने के लिए मिल सकती है। हालांकि टूरिज्म को लेकर और भी बड़े निर्णय हुए हैं कि कैसे पर्यटकों को आकर्षित किया जा सके Himachal की ओर। अभी मानसून चल रहा है, जगह-जगह तबाही हो रही है, जिस वजह से पर्यटकों की तादाद कम हो गई है। तो क्या ऐसी गतिविधियां शुरू की जा सकती है, कौन से पैकेजेस में ऐसी विशेष छूट दी जा सकती है जिसके बाद पर्यटकों की तादाद यहाँ बढ़ सके, रेवेन्यू पर भी क्योंकि इसका असर होता है और Himachal प्रदेश में 50 परसेंट तादाद ऐसी भी है जो पर्यटन पर ही निर्भर करती है। तो इसी वजह से इस महकमे को लेकर भी मीटिंग हुई है और कुछ एक निर्णय लिए गए हैं। गग्गल एयरपोर्ट के विस्तारीकरण को लेकर भी इसमें बारीकी से चर्चा की गई है। देखिए, आईएएस में भी यहाँ तबादले किए गए हैं, आईएएस ऑफिसर्स के भी तबादले हुए हैं। राज्य सरकार के तीन सीनियर आईएएस अधिकारी डेपुटेशन पर जा रहे हैं। डीआर अमनदीप गर्ग भारत सरकार में जाएंगे, जबकि प्रियतु मंडल कोलकाता जा रहे हैं। मनीष गर्ग भारत निर्वाचन आयोग में नियुक्त हुए हैं। दिल्ली से उन्नीस सौ तिरानवे बैच के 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 पंत himachal लौट रहे हैं, इसलिए मुख्यमंत्री को प्रशासनिक सचिवों के स्तर पर भी फेरबदल करना होगा। इस सूची में कुछ विभाग अध्यक्षों और जिलाधीशों के नाम भी हैं। राज्य सरकार को सत्ताईस अगस्त से शुरू हो रहे मानसून सत्र से पहले ये बदलाव करने होंगे। ये भी जरूरी है क्योंकि ठीक उससे पहले 24 अगस्त को कैबिनेट की बैठक भी रख ली गई है, जैसा कि एक चीज़ हम बार बार दोहरा रहे हैं। अब पोस्ट कोड्स पर आना चाहेंगे। देखिए, केवल यहाँ पहले 21 पोस्ट कोड्स को लेकर जानकारी सामने आ रही थी, लेकिन 21 नहीं, ये टोटल 22 पोस्ट कोड्स हैं। एक इसमें पोस्ट कोड मिसिंग हो गया था जिस बारे में अब पता चल पाया है। ये सस्पेंस डिस्पेंसर का पोस्ट कोड था, नौ सौ सतासठ ये पोस्ट कोड है। जेल विभाग की भर्ती है, 11 पद इसमें भरे जाने थे। दरअसल बाकी के तीन पोस्ट कोड्स के साथ लोक सेवा आयोग को कार्मिक विभाग ने इस पोस्ट कोड की फाइल भी भेज दी थी। अभी भी ये पोस्ट कोड लोक सेवा आयोग के पास ही है, यानी कि पोस्ट कोड नौ सौ सतासठ का जिम्मा लोक सेवा आयोग के पास ही है और अभी राज्य चयन आयोग को ये नहीं दिया गया है, जिसका मतलब ये समझा जाए कि लोक सेवा आयोग ही ये भर्ती करेगा। अगली बात, यहाँ ब्यौरा सामने ये आया था कि 21 पोस्ट कोड्स यहाँ राज्य चयन आयोग को सरकार की ओर से भेज दिए गए हैं, यानी कि चिट्ठी में 21 पोस्ट कोड्स का नाम मेंशन किया गया था, 21 पोस्ट कोड्स की संख्या मेंशन की गई थी, लेकिन 21 नहीं केवल 20 पोस्ट कोड्स को लेकर ही चिट्ठी राज्य चयन आयोग के पास गई है राज्य सरकार की ओर से। दरअसल इसमें एक पोस्ट कोड कैंसिल कर दिया गया है। ये सेक्रेटरी पद भरा जाना था कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए जिला किन्नौर में, लेकिन विभाग की ओर से ही ये पोस्ट कोड कैंसिल कर दिया गया है। तो इस वजह से 21 नहीं बल्कि 20 पोस्ट कोड्स को लेकर ही चिट्ठी गई है राज्य चयन आयोग के पास सरकार की ओर से। अब बात यहाँ पोस्ट कोड 817 को लेकर भी करना चाहेंगे। थोड़ा सा इंतजार इन अभ्यर्थियों को और करना होगा क्योंकि राज्य चयन आयोग ने 10 दिन का समय और मांगा है रिकमेंडेशन भेजने के लिए। संबंधित विभागों को डॉक्यूमेंट्स के साथ ही रिकमेंडेशन भी जानी है, तो जिस वजह से 10 दिन का समय और ज़्यादा लग जाएगा। तो पोस्ट कोड 817 के अभ्यर्थियों को थोड़ा सा इंतजार और करना होगा। तो ये जानकारी हम आपके लिए लेकर आए थे। फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए divyahimachaltv। धन्यवाद।